Hello friends, आप सभी का हमारी YouTube चैनल पे स्वगत है Friends, आज मैं आपको WhatsApp की एक ऐसे सेटिंग के बारे में बताने वाला हूँ जो सायद आप नहीं जानते हो यकिन मानिए दोस्तों अगर इस सेटिंग के बारे में आप जान जाओगे न तो आप बोलोगे कि भाई ये क्या गजब की सेटिंग बताया तुने जी हाँ Friends, इस सेटिंग के मदद से दोस्तों आप WhatsApp के अंदर तहल का मचा सकते हो अब तहल का क्या है मैं अभी आपको बता देता हूँ तो दोस्तों जैसे कि अगर आप कोई गुरूप बनाते हो WhatsApp के अंदर मतलब जिन जिन लोगों को आप WhatsApp गुरूप में जोइन किये हो उन सभी लोग जो है अलग अलग चीज़े भेजते रहता है वाटसेब गुरूप में कोई वीडियो भेजता है कोई मैसेज करता है कोई फोटो भेजता है कोई लड़की वगर एका फोटो भेजता है ठीक है तो दोस्तो आज जो मैं सेटिंग आपको बताऊंगा उस सेटिंग को अगर आप WhatsApp के अंदर कर लोगे न तो आप सिर्फ आप ही अकेले मैसेज कर पाओगे दूसरा इंसा नहीं कर पाएगा जैसे कि अगर आप कोई ग्रूप बनाते हैं और आप मैसेज करते हो तो आप ही कर पाओगे और दूसरा सिर्फ देख पाएगा आपके मैसेज को कि आप ही मैसेज कर रहे हो और उसके पास दूसरा कुछ भेजने के लिए आप से नहीं रहेगा तो दोस्तो सबसे पहला आपको अपना WhatsApp खोल लेना है WhatsApp खोल के दोस्तो जैसे कि अगर आप कोई ग्रूप बनाना चाहते हो ठीके तो दोस्तो आभी आपको सेटिंग देखा दिता हूँ कि कैसे आपको करना यह सेटिंग और आज तक दोस्तो मैं यकीन के साथ कह स़ई हो कि यूटूब में आज तक आपको किसी ने नहीं बताया होगा इस सिटिंग के बारे में तो दोस्तो आपको त्रिडर पर जाना है त्रिडर पर जाके दोस्तो यहाँ पर आपको दिख रहा है निव बोड कास्ट ठीके दोस्तो यहाँ पर आपको क्लिक करना है दोस्तो यही गुरूप है आपका ठीके गुरूप में आपको नहीं जाना है निव बोड कास्ट पर जान ींटिंग के मदद से आप ही अकेले मेसेज कर सकते हो तो दूसरा टम नहीं कर सकता जी clear फिसरा इंसर शिर्फ देख सकता है आपके मेसेज को और नहीं कर सकता तो ही ना कमाल की ट्रिक दोस्तों कैसे लगा दोस्तों यह वीडियो अगर आपको अच्छा लगा होगा तो लाइक कर देना हमारे चैनल पर आप नए होतों चैनल को सब्सक्राइब करके बैल घंटे को ज़रू दबलना ताकि मैं जब भी कोई नए नए वीडियो अपने चैनल को पर अफ्लोड करूं उसका नोटिंग वेशन आपके पास सबसे पहले पहुंच जाए